देश में सीवर सफाई के दौरान होने वाली मौतों पर सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकारी अधिकारियों को मृतकों के परिजनों को 30 लाख रुपए मुआवजा देना होगा। सीवर की सफाई के दौरान कोई सफाई कर्मी स्थायी दिव्यांगता का शिकार अगर होता है तो न्यूनतम मुआवजे के रूप में उसे 20 लाख रुपए दिए जाने चाहिए। वहीं अन्य दिव्यांगता पर अधिकारी उसे 10 लाख रुपए का मुआवजा दें, भुगतान करें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकारों को यह भी सुनिश्चित करना होगा कि हाथ से मैला ढोने की प्रथा को पूरी तरीके से खत्म कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट को सीवर से होने वाली मौतों से संबंधित मामलों की निगरानी करने से न रोके जाने के निर्देश दिए हैं। जुलाई 2022 में लोकसभा में पेश सरकारी आंकड़ों के अनुसार पिछले पाँच वर्षों में भारत में सीवर और सेप्टिक टैंकों की सफाई करने के दौरान कम से कम तीन सौ सैंतालीस लोगों की मौत हुई है, जिनमें 40 फीसदी मौतें उत्तर प्रदेश में हुई है। तमिलनाडु और दिल्ली में भी आंकड़ा करीब करीब यही है।